Hello and welcome to JK civil services. तो दोस्तों स्वागत है आपका jk civil services में। और अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर लें। और आप हमारा telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको इन्हीं लेक्चर्स की फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ्स मिल जाएंगी। और आप हमारी ऐप को भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे आपको test series and paid, paid batches के एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाएंगे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हम। एनर्जी स्टार्ट किया था हमने लास्ट क्लास में, तो एनर्जी में भी हमने फॉसिल फ्यूल के रिलेटेड पढ़ा था। आज दूसरा बात करेंगे हम थर्मल पावर प्लांट के बारे में, थर्मल एनर्जी के बारे में। SOURCES OF ENERGY चल रहा है तो उसमें भी हम किसकी बात कर रहे हैं अभी, थर्मल पावर प्लांट की, ठीक है, जिसको थर्मल एनर्जी बोला जाता है, ठीक है। क्या होती है ये? When fuel is burn to produce heat energy which is converted into electrical energy, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है, फ्यूल को बर्न किया जाता है जिससे हीट एनर्जी मिलती है, फिर उस हीट एनर्जी से क्या किया जाता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो इसी को बोला जाता है थर्मल एनर्जी, ठीक है। Large amount of fossil fuels are burned every day in power stations to heat up water to produce steam which further runs the turbine to generate electricity. क्या बोल रहा है कि बहुत ज़्यादा अमाउंट में हमारे जो फॉसिल फ्यूल होते हैं उनको बर्न किया जाता है, उनको यूज़ किया जाता है इन एवरीडे लाइफ में, ठीक है, ताकि हम क्या कर सकें, पानी को हीट अप कर सकें। पानी हीट होगा तो किस फॉर्म में आ जाएगा, स्टीम की फॉर्म में, स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर उस स्टीम का यूज़ किया जाता है टरबाइन को रोटेट करने के लिए। जैसे जैसे टरबाइन रोटेट करेगा फिर हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हैं। देखो दोस्तों सिंपल वे में ये आ गया हमारा प्रेशर कुकर। प्रेशर कुकर में पानी डाला हुआ है, नीचे से हम करवा रहे हैं इसको हीट, ठीक है। क्या कर रहे हैं, इसको हीट करवा रहे हैं। जैसे जैसे हम इसको हीट करवाएंगे, इसको गर्म करेंगे, नीचे से हीट करेंगे, तो इसके अंदर ये जो पानी है ये स्टीम की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर यहाँ से एक पाइप के थ्रू उस स्टीम को लिया जाएगा और सीधा टरबाइन के ऊपर छोड़ा जाएगा, ठीक है। फिर ये टरबाइन क्या करेगा, रोटेट करेगा, मूव करेगा। जैसे जैसे टरबाइन रोटेट करेगा फिर ये भी टरबाइन आगे किससे कनेक्ट होगा, जनरेटर या डायनेमो से। वो क्या करेगा, जैसे जैसे टरबाइन रोटेट करेगा वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को प्रोड्यूस करेगा। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस होगी तो ये हमारा बल्ब ग्लो करेगा, ठीक है। तो यही होता है किसका प्रोसीजर, ये होता है थर्मल पावर प्लांट का, ठीक है। हीट से कैसे हम इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर सकते हैं, पहले उसको स्टीम की फॉर्म में लाया जाएगा, फिर स्टीम से हम क्या करेंगे, टरबाइन को रोटेट करेंगे, टरबाइन को रोटेट करके फिर हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेंगे। तो ये आ गया हमारा थर्मल पावर प्लांट।
नेक्स्ट है hydro power plant, means hydro energy के रिलेटेड, ठीक है। हाइड्रो एनर्जी को हम कैसे कैसे यूज़ करते हैं, तो potential energy of falling water is converted into electricity. Hydro power plant में क्या होगा, पानी के थ्रू एनर्जी का यूज़ किया जाएगा, ठीक है, पानी से जो हमें एनर्जी मिलेगी। इसमें क्या होगा, एक बड़ा सा डैम बना देंगे, क्या करें कर देंगे, एक बड़ा सा डैम बना देंगे, डैम के अंदर पानी को स्टोर करवा के रख दिया जाएगा। अब पानी जब स्टोर हो गया तो वो किस फॉर्म में आ गया, उसके पास कुछ ना कुछ पोटेंशियल एनर्जी होगी। अब हाइट पे आ गया पानी, पानी थोड़ा, तो कोई भी चीज़ जब हाइट पे आती है तो उसके पास पोटेंशियल एनर्जी आ जाती है, तो यही पोटेंशियल एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर। यहाँ पे पानी हो गया, ठीक है, इस पानी को यहाँ से छोड़ा जाएगा नीचे, और ये जाते ही कहाँ पे, ये जो टरबाइन होगा यहाँ पे भी एक टरबाइन लगाया जाएगा। पीछे वाले में क्या हुआ था, ऊपर वाले में हमने क्या पढ़ा अभी कि टरबाइन को रोटेट किया जाएगा स्टीम के थ्रू। अब यहाँ पे क्या है, पानी, टरबाइन को रोटेट किया जाएगा वाटर के थ्रू। जैसे ही पानी छोड़ा जाएगा डैम से, ये टरबाइन हमारा रोटेट करेगा। जैसे जैसे ये टरबाइन रोटेट करेगा, इसके साथ ये शाफ्ट लगी होगी और आगे जनरेटर लगा होगा, ठीक है। जैसे जैसे टरबाइन रोटेट करेगा, जनरेटर भी हमारा मूव करेगा, जनरेटर भी चलना शुरू हो जाएगा। जैसे जैसे जनरेटर चलेगा तो हमारी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाएगी। तो हमने क्या किया, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करवाई बाय यूजिंग वाटर, ठीक है। पानी के थ्रू जब हम इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करवाते हैं उसी को बोला जाता है हाइड्रो एनर्जी, ठीक है। जब हमने पानी को क्या किया, due to rise in water level, जब हमने पानी का लेवल बढ़ाया डैम के अंदर तो क्या हो गया, पानी के अंदर पहले काइनेटिक एनर्जी थी, वो काइनेटिक एनर्जी किसके अंदर कन्वर्ट हो गई, पोटेंशियल एनर्जी के। अब पानी हाइट पे आ गया तो जो पहले उसके पास काइनेटिक एनर्जी थी अब वो पोटेंशियल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो गई, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी को फिर कन्वर्ट किया जाएगा इलेक्ट्रिक एनर्जी के अंदर। फिर देखो दोस्तों, improvement in technology for using conventional sources of energy. जो हम कन्वेंशनल सोर्स यूज़ कर रहे थे एनर्जी का, उसके अंदर हमने टेक्नोलॉजी की मदद से कैसे इंप्रूवमेंट करी, क्या क्या इंप्रूवमेंट लाई, उसके बारे में डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है। तो फर्स्ट आता है हमारा यहाँ पे बायोमास। क्या आ गया, biomass. The waste material of living things like cattle dung and dead plants and animals is called biomass. Biomass क्या होता है, जो भी वेस्ट मटेरियल होता है लिविंग थिंग्स का, ठीक है, जैसे हमारे मवेशी होते हैं, गाय भैंस हो गई, उनका कोडंग हो गया, ठीक है, गोबर वगैरह के जो केक बना के रखते हैं आग वगैरह जलाने के लिए, वो हो गया। फिर जब प्लांट्स एंड एनिमल्स डेड हो जाते हैं तो उनका जो वेस्ट हो जाता है, वेस्ट प्रोडक्ट होता है, उसका यूज़, इन सभी का यूज़ किया जाता है कि इन सभी को क्या बोला जाता है, बायोमास। फिर जो बायोमास से एनर्जी क्रिएट की जाती है, बायोमास से जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसी को बोला जाता है bio energy. Bio means life, means जिंदा चीज़ों के जो भी रिमेन्स होंगे, जो भी उनके वेस्ट मटेरियल होंगे, उनसे जो एनर्जी प्रोड्यूस करवाई जाती है उसी को बोला जाता है बायो एनर्जी, ठीक है। जैसे हमारा वुड हो गया, लकड़ी, क्रॉप रेजिड्यू, जो फसल होती है, फसल जब हम उसका अनाज ले लेते हैं, पीछे जो उसका रेजिड्यू बच जाता है, ठीक है, उससे।
बैगैसे, बैगैसे क्या होता है? शुगर कैन का रेजिड्यू। जब शुगर कैन गन्ने को, गन्ने से उसका जूस निकाल दिया जाता है और पीछे जो उसका वेस्ट प्रोडक्ट बचता है उसी को बोला जाता है बैगैसे, ठीक है। तो कोडंग केक्स, तो ये सारी की सारी चीज़ें किसके अंदर आ जाती है? बायोमास के अंदर। किसके अंदर आ जाती है? बायोमास के अंदर। इनसे, इनके थ्रू जो हम एनर्जी प्रोड्यूस करवाते हैं उसी को बोला जाता है बायो एनर्जी। क्या बोला जाता है? Bio energy. एक और होता है बायोगैस। इनसे जो गैस प्रोड्यूस होती है उसको बायोगैस बोला जाएगा। When cow dung and various plants material जैसे crop residue, vegetable waste, sewage are decomposed in absence of oxygen to give biogas, ठीक है। जब हम इन्हीं प्रोडक्ट को क्या करते हैं, in absence of oxygen, oxygen की एब्सेंस में, जहाँ पे ऑक्सीजन ना हो उसके अंदर क्या करते हैं, इसको डीकम्पोज करते हैं, इसको गलाते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, एक गैस निकलती है जिसको बोला जाता है बायोगैस। क्या बोला जाता है? बायोगैस। फिर इस गैस का यूज़ किया जाता है। Since the starting material is cow dung it is popularly known as gobar gas, ठीक है। इसी बायोगैस को गोबर गैस भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? गोबर गैस भी बोला जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी, ठीक है। तो इसके अंदर क्या क्या होता है? मिक्सचर ऑफ मीथेन, मीथेन होता है सबसे ज़्यादा, 75% इसके अंदर आपको मीथेन मिलेगा। फिर हाइड्रोजन सल्फाइड होगा, कार्बन डाइऑक्साइड होगा और हाइड्रोजन होगा। ये सारी की सारी गैसेस किसके अंदर मिल जाएंगी आपको? बायोगैस के अंदर। लेकिन सबसे ज़्यादा क्या होगा? मीथेन। मीथेन से ये मिलके बनी होगी, 75% मीथेन होगा वहाँ पे। फिर नेक्स्ट है हमारा विंड एनर्जी। क्या होती है विंड एनर्जी? जो हवा से हमें एनर्जी मिलती है उसी को बोला जाता है wind energy. Moving air is called wind, ठीक है। जो भी हवा चल रही होती है उसको बोला जाता है wind. The kinetic energy of wind can be can be used to do work through wind mill, ठीक है। फिर जो काइनेटिक एनर्जी होती है, विंड चल रही है तो मूवमेंट हो रही है उसके अंदर, उसी की काइनेटिक एनर्जी का हम यूज़ करते हैं कई काम करवाने के लिए, ठीक है। लेकिन जो उसकी एनर्जी को कलेक्ट किया जाता है वो कैसे किया जाता है? विंड मिल के थ्रू। विंड मिल इस तरह का एक होता है जिसके ऊपर इस तरह के दो तीन पर लगे होते हैं, ठीक है। जैसे जैसे हवा चलती है ये क्या करता है, रोटेट करता है, ठीक है। जैसे जैसे रोटेट करता है इसके नीचे भी जनरेटर लगा होता है, ठीक है। जैसे जैसे ये रोटेट करेगा जनरेटर भी रोटेट करेगा। फिर उसी विंड एनर्जी को कन्वर्ट कर दिया जाता है किसके अंदर, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर, ठीक है। किस किस पर्पज़ के लिए विंड एनर्जी का यूज़ किया जाता है? देखो, टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करवाने के लिए, propelling sail boats in river, river या सी के अंदर कोई भी अगर बोट होगी, ठीक है, तो उसको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए भी किसका यूज़ किया जाएगा, विंड एनर्जी का यूज़ किया जाएगा। वाटर लिफ्टिंग पंप, ठीक है, वाटर लिफ्टिंग पंप के अंदर भी इसका यूज़ किया जाता है। Grinding grains to obtain flour, ठीक है, ग्रेन्स को पीस के आटा बनाने का भी काम इसके थ्रू किया जाता है। To lift water from well, ठीक है, कुएं से पानी निकालने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। तो ये सारे के सारे क्या है इसकी एप्लीकेशंस कि विंड एनर्जी हम कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं।
फिर जो हमारी डेनमार्क कंट्री है, डेनमार्क को कंट्री ऑफ विंड्स बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कंट्री ऑफ विंड्स, क्योंकि यहाँ पे 25% से ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी किससे प्रोड्यूस की जाती है? विंड से, ठीक है। इसी वजह से डेनमार्क को कंट्री ऑफ विंड्स बोला जाता है। 25% से ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी पूरी कंट्री के अंदर किसके थ्रू प्रोड्यूस की जाती है? विंड एनर्जी के थ्रू, ठीक है। इन टर्म्स ऑफ आउटपुट, अगर हम आउटपुट के टर्म्स में देखें तो जर्मनी टॉप पे रहता है, ठीक है। जर्मनी सबसे हाईएस्ट प्लेस पे रहेगा, जर्मनी टॉप पे रहेगा, ठीक है, आउटपुट के मामले में, कि जो विंड एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करवाते हैं, ठीक है। और इंडिया कौन से नंबर पे है? इंडिया फिफ्थ नंबर पे है। और इंडिया के अंदर भी कौन सी स्टेट टॉप पे रहेगी? कन्याकुमारी, ठीक है। तो इंडिया का कन्याकुमारी है जो, जो तमिलनाडु स्टेट के अंदर है, ठीक है। ये क्या है? लार्जेस्ट विंड एनर्जी फार्म। इसके अंदर बहुत सारे विंड फार्म बनाए गए हैं, विंड एनर्जी फार्म, जहाँ पे ये आपको विंड मिल लगे हुए दिखाई देंगे। तमिलनाडु कितने, कितनी इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करता है? 380 मेगावाट, ठीक है। तो ये विंड एनर्जी से 380 मेगावाट एनर्जी को प्रोड्यूस करता है। कौन? कन्याकुमारी। तमिलनाडु स्टेट है और कन्याकुमारी वहाँ पे एक प्लेस है जहाँ पे लार्जेस्ट विंड फार्म लगे हुए हैं, ठीक है दोस्तों। ये तो थे सारे के सारे कन्वेंशनल SOURCES OF ENERGY, ठीक है, जो ट्रेडिशनल थे, जो डेली लाइफ में यूज़ होते ही होते हैं। अब बात करेंगे हम non conventional SOURCES OF ENERGY। इनको अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी भी बोला जाता है कि अगर हमारे कन्वेंशनल सोर्स ख़त्म हो गए या जो हमारे, अ, नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज थे अगर वो फिनिश हो गए तो हम किन सोर्सेज को यूज़ करके अपनी एनर्जी की नीड्स को फुलफिल करेंगे। तो उसी के लिए आगे हमारे non conventional SOURCES OF ENERGY, इनको अल्टरनेटिव सोर्स भी बोला जाता है, ठीक है। अब इसके अंदर फर्स्ट है हमारा सोलर एनर्जी। कौन सी एनर्जी? Solar energy. जो भी एनर्जी हमें सूरज से मिलती है उसी को बोला जाता है solar energy. The energy obtained from sun in the form of heat and light. अब सन से हमें एनर्जी मिल रही है तो एनर्जी या तो हीट की फॉर्म में मिलेगी, ठीक है, या फिर लाइट की फॉर्म में सन से। तो during a year India receives 5000 trillion kilowatt hour, ठीक है, इतनी एनर्जी एक साल के अंदर इंडिया रिसीव करता है सन से, ठीक है, कितनी? 5000 ट्रिलियन किलोवाट, इससे भी ज़्यादा। और डेली बात करें, अगर डेली एवरेज की बात करें, एक दिन में कितनी एनर्जी सूरज से हम ले सकते हैं, तो 4 टू 7 किलोवाट आवर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो इतनी एनर्जी डेली बेसिस पे हम सूरज से लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो सोलर एनर्जी का कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जाता है? सोलर हीटर के अंदर, सोलर कुकर के अंदर, सोलर सेल्स के अंदर। तो इन तीनों के अंदर किसका यूज़ होता है? सोलर एनर्जी का।
फिर दोस्तों याद रखना, a black surface absorb more heat as compare to white surface, ठीक है। जो भी ब्लैक सरफेस होगी, ब्लैक कलर की कोई भी सरफेस होगी, वो सबसे ज़्यादा हीट को क्या करेगी, एब्जॉर्ब करेगी। अगर वाइट होगी तो वो बहुत ही कम क्या करेगी, हीट को एब्जॉर्ब करेगी। अगर हमें एब्जॉर्बिंग चीज़ चाहिए जो हीट को एब्जॉर्ब कर ले, उसके लिए हमें सरफेस कैसी होनी, कैसी चाहिए, ब्लैक सरफेस। ब्लैक इसीलिए बोला जाता है कि गर्मी में ब्लैक कपड़े नहीं पहनने चाहिए। क्यों? क्योंकि वो हीट को क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे हमें क्या लगती है, गर्मी लगती है, ठीक है। और वाइट क्या होता है, रिफ्लेक्टर बोला जाता है इसको। ये एब्जॉर्ब नहीं करता, ये लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है। इसी वजह से अगर गर्मी में आप वाइट कलर के ड्रेसेस पहनोगे तो आपको गर्मी थोड़ी कम लगेगी। अब बात करेंगे सोलर कुकर, ठीक है, इसके अंदर क्या क्या होता है, ठीक है। तो सोलर कुकर, ये आ गया हमारा सन, ठीक है, ये सन आ गया, ये सोलर कुकर आ गया। सोलर कुकर के ऊपर भी ये जो टॉप पे लगा हुआ है ये क्या है हमारा रिफ्लेक्टर। जैसे ही सन रेज यहाँ पे पड़ेंगी ये उसको रिफ्लेक्ट कर देगा। क्या कर देगा, रिफ्लेक्ट करके जहाँ पे जो कंटेनर रखा हुआ है जिसके अंदर हमने फूड डाला हुआ है बनाने के लिए, उस कंटेनर के ऊपर रिफ्लेक्ट करके उन बीम्स को डालेगा, ठीक है। तो यहाँ से जैसे ही इसके ऊपर पड़ी, जैसे ही यहाँ से रेज इस रिफ्लेक्टर के ऊपर पड़ी, ये रिफ्लेक्टर क्या करेगा, यहाँ से उनको रिफ्लेक्ट करके इस कंटेनर के ऊपर फोकस कर देगा, इस कंटेनर के ऊपर डाल देगा। जैसे ही इस कंटेनर के ऊपर पड़ेंगी, इस कंटेनर के ऊपर क्या लगा हुआ है, ये ग्लास शीट लगी हुई है। तो जैसे ही वो लाइट रेज इसके ऊपर पड़ेंगी, अब बाहर नहीं आ पाएंगी, ठीक है। कंटेनर के ऊपर तो चली गई, ऊपर पड़ गई, लेकिन जो ग्लास शीट लगी हुई है ये उसको बाहर नहीं आने देंगी। उसी को क्या कर लेगी, वहाँ पे ग्लास शीट का जो इंटीरियर पार्ट होगा, नीचे वाला पार्ट, वो ब्लैक कलर से कोटिंग होगी उसकी। जैसे ही लाइट रेज इसके ऊपर पड़ेंगी कंटेनर के ऊपर, तो ये ग्लास शीट क्या करेगी, उसको बाहर आने से, उन रेडिएशंस को बाहर आने से रोक देगी। तो वहीं पे क्या कर देगी, उनको एब्जॉर्ब कर लेगी, ठीक है। क्या कर लेगी, एब्जॉर्ब कर लेगी, जिसकी वजह से हीट प्रोड्यूस हो जाएगी और हमारा खाना बन के तैयार हो जाएगा। यही होता है किसके अंदर, सोलर कुकर के अंदर। और जो रिफ्लेक्टर होता है यहाँ पे, ये कौन सा मिरर होता है, प्लेन मिरर का यूज़ किया जाता है एज ए रिफ्लेक्टर, ठीक है। प्लेन मिरर का यूज़ किया जाता है एज ए रिफ्लेक्टर। क्या हुआ देखो दोस्तों, फिर से देख लो, यहाँ ये सन था, सन से जो भी रोशनी आई रेज़ की फॉर्म में आई, तो रेज़ जाके सीधी हमारे रिफ्लेक्टर पे टकराएंगी, टकरा के सीधा जो हम यहाँ पे हमने कंटेनर रखा हुआ है जिसके अंदर फूड डाला हुआ है बनाने के लिए, सीधा वो रेज़ इसके ऊपर आके फोकस कर देंगी, मतलब यहाँ पे सारी की सारी रेज़ आके गिरेंगी, ठीक है। जहें जैसे ही यहाँ पे आके वो सारी की सारी रेज़ गिरेंगी, इसके ऊपर होगी ग्लास शीट, ग्लास शीट उन रेज़ को बाहर आने से रोक देगी, अंदर ही रखेगी उनको, जिसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, हीट अप हो जाएगा, और जैसे जैसे हीट हो जाएगा तो फूड हमारा बन के तैयार हो जाएगा, ठीक है।
अब बात करते हैं सोलर सेल की, ठीक है। Device that convert solar energy into electrical energy. Solar cell क्या करेगा, हमारी जो सोलर एनर्जी होती है उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करने का काम करेगा। और ये सोलर सेल किससे मिलके बनता है, सेमीकंडक्टर से। किससे, सेमीकंडक्टर से। जैसे सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम, ये सारे के सारे होते हैं हमारे सेमीकंडक्टर, इनसे मिलके बनाया जाता है सोलर सेल, ठीक है। लेकिन जो आजकल के मॉडर्न सेल्स हैं वहाँ पे कौन से सेमीकंडक्टर का यूज़ किया जाता है, सेलेनियम, ठीक है। तो जो मॉडर्न सोलर सेल्स होते हैं उनके अंदर सेलेनियम का यूज़ किया जाता है। और सोलर सेल के अंदर एग्जांपल क्या आ गई, फोटोवोल्टाइक सेल, ठीक है। तो फोटोवोल्टाइक सेल क्या करता है, हमारे सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करता है। फोटो मीन्स लाइट, ठीक है। तो जो लाइट एनर्जी का यूज़ करके इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है वही हो जाता है हमारा फोटोवोल्टाइक सेल। अब बात करेंगे सोलर पैनल क्या होता है। When solar cells are arranged, when solar cells are arranged side by side connecting each other to improve the capacity of electric current, ठीक है। जब बहुत सारे सोलर सेल एक साथ लगाए जाएं एक दूसरे के साथ साथ जोड़ के, ठीक है, इन दोनों, इन सभी के साथ में क्या हो, इंटरकनेक्शन हो, ये सारे के सारे खुद में क्या होने चाहिए, जुड़े हुए होने चाहिए, तब जो पैनल बन के आएगा उसी को क्या बोला जाता है, सोलर पैनल। किस लिए यूज़ किया जाएगा, ताकि हम उसकी कैपेसिटी को इंक्रीज़ कर सकें। जो एक सेल था वो कितनी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा, बहुत कम करेगा। जब बहुत सारे सेल्स जुड़ जाएंगे तो क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करेंगे। इसी वजह से अगर हमें कैपेसिटी इंक्रीज़ करवानी हो, कैपेसिटी बढ़ानी हो, तो हम किसका यूज़ करते हैं, सोलर पैनल का, ठीक है। तो सोलर पैनल सबसे ज़्यादा कहाँ पे लगे हुए हैं, हमारे फ्रांस के अंदर, ठीक है। Largest solar furnace in the world, तो ये कहाँ पे है, फ्रांस के अंदर, ठीक है। और जो सोलर पैनल की मैन्युफैक्चरिंग होती है बहुत ही, मतलब जहाँ पे सोलर पैनल बनाए जाते हैं ये बहुत ही कॉस्टली पड़ जाता है, एक्सपेंसिव होता है बहुत ही। क्यों? क्योंकि silver is use for interconnection, क्योंकि इसके अंदर जो भी आप सेल्स, सोलर सेल ज्वाइन जोड़ रहे थे एक दूसरे के साथ, वहाँ पे मटेरियल कौन सा यूज़ किया जाएगा, सिल्वर। और सिल्वर आपको पता है बहुत ही कॉस्टली होता है, जिसकी वजह से इसकी मैन्युफैक्चरिंग क्या हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाती है। सोलर पैनल बहुत कॉस्टली पड़ जाता है, ठीक है। <clears throat> अब बात करेंगे दोस्तों एनर्जी फ्रॉम सी, समुंदर से आप कैसे एनर्जी को प्रोड्यूस करवा सकते हो, कैसे एनर्जी ले सकते हो। तो पहला आता है हमारा टाइडल एनर्जी, ठीक है। कौन सा, टाइडल एनर्जी। क्या होता है ये tidal energy? Due to attraction of moon on sea water, water rises and fall, ठीक है। सपोज करो ये हमारा पानी है, ठीक है दोस्तों, ये आ गया हमारा पानी, वाटर बॉडी। ठीक है, तो ये आ गया मून। मून जब अर्थ के पास आता है, थोड़ा सा उसके क्लोज आता है, तो मून की मून की भी कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, जिस अट्रैक्शन से वो चीज़ों को अपनी ओर खींचेगा। तो जैसे ही ये पास आएगा तो यहाँ से ये जो पानी की लहरें होती हैं ये इसकी ओर आना शुरू हो जाती हैं। वाटर क्या करने लगता है, राइज एंड फॉल। ठीक है, ऊपर की ओर जाना और नीचे की ओर आना शुरू हो जाता है, ऊपर जाना नीचे आना। तो क्या हो रहा है, उसके अंदर टाइड्स बनना शुरू हो जाती हैं। क्या होती हैं, टाइड्स बनना शुरू हो जाती हैं। इन्हीं टाइड्स का यूज़ करके हम जो एनर्जी प्रोड्यूस करवाते हैं उसी को बोला जाता है टाइडल एनर्जी। ठीक है, इन्हीं टाइड से जो एनर्जी प्रोड्यूस करवाई जाती है उसी को बोला जाता है टाइडल एनर्जी। ठीक है, क्या होगा टाइडल एनर्जी, जब मून और सी वाटर के बीच में क्या होती है, अट्रैक्शन होती है, तो वाटर क्या करता है, राइज करता है और फॉल करता है, ऊपर जाता है और नीचे जाता है। ठीक है, तो इन्हीं को बोला जाता है टाइड्स। जब इन्हीं का यूज़ करके हम कोई एनर्जी प्रोड्यूस करवाते हैं उसी को बोला जाता है टाइडल एनर्जी। जब पानी ऊपर जाएगा तो उसको हाई टाइड्स बोला जाता है, जब नीचे की ओर आएगा तो उसको लो टाइड्स बोला जाता है। और एक दिन में कितनी बार होता है ये, ट्वाइस ए डे, एक दिन में दो बार ये काम होता है। दोनों के दोनों प्रोसेस दो बार होते हैं। ठीक है, एक दिन में दो बार ये प्रोसेस होते हैं, एक बार हाई टाइड बनेगी, एक बार लो टाइड बनेगी। देखो दोस्तों इसमें क्या होता है, ठीक है, कैसे एक कैसे एनर्जी को प्रोड्यूस किया जाता है। यहाँ पे एक टाइडल डैम बनाया जाता है, ये जो आप देख रहे हो ये टाइडल डैम आ गया। ठीक है, बीच में इसको खाली छोड़ा जाता है ताकि जैसे ही बीच में खाली छोड़ के उसके बीच में एक टरबाइन लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है, टरबाइन। ये वाला टरबाइन आ गया। ठीक है, जैसे ही पानी हाई टाइड हुई, हाई टाइड हुई तो पानी ऊपर की ओर जाएगा। जैसे ही पानी ऊपर की ओर जाएगा तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे कंसंट्रेशन उसकी ज़्यादा हो जाएगी। जैसे ही कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी तो वो लो कंसंट्रेशन की ओर जाने की कोशिश करेगा, तो पानी यहाँ से निकल के इस ओर आना शुरू कर देगा। जैसे ही यहाँ से इस ओर आया तो बीच में टरबाइन भी है, तो टरबाइन से होके गुजरेगा तो टरबाइन हमारा रोटेट करेगा। ठीक है, टरबाइन हमारा रोटेट करेगा। जैसे ही टरबाइन रोटेट करेगा तो उस टरबाइन से हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करवाते हैं। टरबाइन घूमेगा तो हमारी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगी। उसके आगे भी जनरेटर कनेक्ट किया जाता है ताकि जैसे जैसे हमारा टरबाइन रोटेट करेगा हमारा जनरेटर भी मूव करे, और उस जनरेटर के मूव करने से क्या हो जाएगा, हमारी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाएगी। ठीक है, फिर देखो यहाँ पे क्या होगा, जब लो टाइड्स होंगी, अब पानी ऊपर की ओर था, ठीक है, अब लो टाइड हो गई, मतलब पानी नीचे आ गया, तो यहाँ से यहाँ पे कंसंट्रेशन, ये जो पानी यहाँ पे इकट्ठा हुआ, ये वाला पानी सारे का सारा इधर कलेक्ट होगा। ठीक है, रिजर्वायर बनाया हुआ है, ये पानी सारे का सारा जब यहाँ से यहाँ आ जाएगा तो ये इकट्ठा हो जाएगा। फिर लो टाइड होगी, जब पानी इसके नीचे चला जाएगा, लेवल इसके नीचे चला जाएगा, तो क्या होगा, जब पानी यहाँ से देखो ये पानी नीचे आ गया, अब इस लेवल से यहाँ से नीचे आ रहा है ये लेवल, लेकिन यहाँ पे क्या है, लेवल हाई है, तो यहाँ पे लेवल हाई होने के कारण ये क्या करेगा, हाई कंसनट्रेशन से लो कंसनट्रेशन की ओर आएगा। तो यहाँ से फिर से क्या होगा, ये पानी इस हाई कंसनट्रेशन से इस टरबाइन से होता हुआ इस ओर आएगा, तो बीच फिर फिर से यहाँ से टरबाइन के टरबाइन को रोटेट करवाएगा ये, जैसे जैसे यहाँ पे फिर से टरबाइन रोटेट करेगा, फिर से क्या होगा, टरबाइन हमारा रोटेट होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। तो इसी वजह से हम इसी टेक्निक के थ्रू हम क्या करते हैं, टाइडल एनर्जी को, टाइडल एनर्जी के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करवाते हैं, ठीक है। फिर वेव एनर्जी क्या होती है, जैसे ऊपर हमने पढ़ा वैसे का वैसा ही होगा, ठीक है। Similarly the kinetic energy possessed by huge waves near the sea shore can be trapped in a similar manner to generate electricity. इसी तरह से, ठीक है, जो लहरें चलती हैं पानी के अंदर, उन्हीं लहरों को, उन्हीं वेव्स को क्या किया जाता है, ट्रैप किया जाता है, पकड़ा जाता है, मतलब इकट्ठा किया जाता है इसी टेक्निक के थ्रू। और उसके थ्रू भी क्या किया जाता है, हमारा टरबाइन को रोटेट करवाया जाता है ताकि हम इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर सकें। यहाँ पे क्या था, ऊपर वाले में टाइडल एनर्जी में टाइड्स का यूज़ किया जा रहा था, यहाँ पे वेव्स का यूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो वेव्स से जो एनर्जी प्रोड्यूस होगी उसको क्या बोला जाता है, वेव एनर्जी। फिर ओशियन थर्मल एनर्जी क्या होता है, the water at the surface of the sea or ocean is heated by the sun while the deeper section is relatively cold. This difference in temperature is used to obtain energy, ठीक है। क्या बोला जाता है, <clears throat> ये पानी आ गया, ठीक है, पानी की जो ऊपर वाली सरफेस होगी, जो टॉप पे लेयर होगी पानी की, सूरज की रोशनी डायरेक्ट पड़ेगी उसके ऊपर। जैसे ही सूरज की रोशनी उसके ऊपर डायरेक्ट पड़ेगी वो क्या हो जाएगा, हीट अप हो जाएगा। लेकिन जो नीचे वाला पार्ट होता है वहाँ पे सूरज की रोशनी नहीं पड़ पाती, ठीक है, नहीं पड़ती वहाँ पे। इसी वजह से नीचे वाला पोर्शन क्या होता है, हमेशा कोल्ड वाटर होता है, मतलब ठंडा पानी होता है नीचे, और ऊपर क्या होता है, हॉट वाटर। इन्हीं दोनों का डिफरेंस करके <clears throat> इन दोनों का डिफरे-, इन दोनों के डिफरेंस का यूज़ करके जो एनर्जी प्रोड्यूस करवाई जाती है उसी को बोला जाता है ओशियन थर्मल एनर्जी। क्या बोला जाता है, ओशियन थर्मल एनर्जी। फिर आता है हमारा geothermal energy. Geo means earth, earth की थर्मल एनर्जी का यूज़ करके जो एनर्जी हम रिली, अर्थ, अर्थ के इंटीरियर की एनर्जी, अर्थ के इंटीरियर से जो एनर्जी निकाली जाती है, जिसका यूज़ किया जाता है, उसी को बोला जाता है geothermal energy. Heat from interior of the earth can be utilised as a source of energy. जब हम अर्थ के इंटीरियर की हीट को, हीट का यूज़ करके एनर्जी का सोर्स की त-, एनर्जी की सोर्स की तरह उसका यूज़ करते हैं, उसी को बोला जाता है जियो थर्मल एनर्जी, ठीक है। क्या बोला जाता है, जियो थर्मल एनर्जी। अर्थ के अंदर हमें पता है कि टाइम टाइम पे क्या होती रहती हैं, कुछ ना कुछ चेंजेस होती रहती हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं, ठीक है, उनके अंदर मूवमेंट होती रहती है, तो वहाँ पे कंटिन्यू मूवमेंट होती रहती है, ठीक है। कंटिन्यू मूवमेंट के कारण क्या हो जाता है, वहाँ पे हॉट स्पॉट बन जाते हैं, मतलब कुछ ऐसी प्लेसेस होती हैं जो बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाती हैं, ठीक है। फिर उन प्लेसेस के अंदर जब पानी इकट्ठा हो जाता है कभी-कभी, ठीक है, उन प्लेसेस के अंदर जब पानी इकट्ठा हो जाता है कभी-कभी, तो वो पानी स्टीम की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। क्या हो जाता है, पानी स्टीम की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। जब वो पानी स्टीम की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, फिर हम उससे फिर हम उस, उसका यूज़ करते हैं as a source of energy. इसी को बोला जाता है जियो थर्मल एनर्जी। और जियो थर्मल एनर्जी कहाँ कहाँ पे यूज़ की जाती है ज़्यादातर? न्यूजीलैंड के अंदर और यूएसए के अंदर, ठीक है। तो न्यूजीलैंड और यूएसए क्या है, बहुत बड़े सोर्सेज हैं किसके, जियो थर्मल एनर्जी के। अब बात करेंगे न्यूक्लियर एनर्जी, ठीक है। तो न्यूक्लियर एनर्जी क्या होती है? Energy content in the nucleus of atom. एक एटम के न्यूक्लियस के अंदर जो एनर्जी होती है, जो एनर्जी पाई जाती है, उसी को बोला जाता है न्यूक्लियर एनर्जी। ये कब निकलती है? जब न्यूक्लियर रिएक्शंस होती हैं तब, ठीक है। सपोज करो ये हमारा आ गया कोई एटम, इस एटम के सेंटर के अंदर क्या होता है, ये न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के अंदर भी क्या होता है, हमारे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। क्या होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। लेकिन इस न्यूक्लियस के अंदर तो सिर्फ यही होंगे, या तो प्रो, प्रोटॉन भी होंगे और न्यूट्रॉन भी होंगे, लेकिन इस न्यूक्लियस के इर्द गिर्द क्या करते हैं, हमारे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते रहते हैं। क्या करते रहते हैं? इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते रहते हैं। लेकिन जो इस न्यूक्लियस के अंदर से हमें एनर्जी मिलती है उसी को क्या बोला जाता है, न्यूक्लियर एनर्जी। हमारे पास दो तरह से न्यूक्लियर एनर्जी मिल सकती है, एक न्यूक्लियर फिशन होती है और दूसरी न्यूक्लियर फ्यूज़न। एक न्यूक्लियर फिशन और दूसरी न्यूक्लियर फ्यूज़न। अब फिशन मतलब टूटना। जब एक हैवी न्यूक्लियस, एक बहुत बड़ा न्यूक्लियस छोटे छोटे न्यूक्लियस के अंदर टूट जाता है, उसी प्रोसेस को बोला जाता है न्यूक्लियर फिशन। फिशन मतलब टूटना। A heavy nucleus splits into two or more smaller nuclei with large amount of energy, ठीक है। जब एक हैवी न्यूक्लियस छोटे छोटे न्यूक्लियस के अंदर टूट जाएगा, plus large amount of energy को क्या करेगा, एमिट करेगा, उसी प्रोसेस को क्या बोला जाता है, न्यूक्लियर फिशन। अब न्यूक्लियर फ्यूजन क्या होगा, फ्यूजन इसका उल्टा हो जाएगा। ये छोटे छोटे न्यूक्लियस ज्वाइन होंगे, छोटे छोटे न्यूक्लियस जुड़ेंगे, एक बड़ा न्यूक्लियस तैयार कर देंगे, ठीक है। छोटे छोटे न्यूक्लियस के जुड़ने से क्या होगा, एक बड़ा न्यूक्लियस तैयार होगा, इसको बोला जाता है nucleus fusion, nuclear fusion. Two or more lighter nuclei fuse to form a heavy nucleus. जब छोटे छोटे जुड़ेंगे एक बड़ा न्यूक्लियस बनाएंगे, उसको न्यूक्लियर फ्यूजन बोला जाता है। और जब एक बड़ा छोटे छोटे टुकड़ों में टूटेगा, छोटे छोटे न्यूक्लियस के अंदर टूटेगा, उसको क्या बोला जाएगा, फिशन बोला जाएगा, ठीक है। जैसे कई बार पूछा जाता है, अगर uranium two nine, two thirty five, uranium जिसका एटॉमिक नंबर 92 है और मास नंबर 235, ये जब टूटेगा, जब इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन बम्बार्ड किया जाएगा, जब इस यूरेनियम के ऊपर एक न्यूट्रॉन डाला जाएगा तो ये टूट जाएगा। किस में टूटेगा, बैरियम में टूटेगा, क्रिप्टॉन में टूटेगा और दो न्यूट्रॉन दे देगा, ठीक है। क्या करेगा, बैरियम और क्रिप्ट, क्रिप्टॉन के अंदर टूटेगा। कौन टूटेगा, यूरेनियम 235, जब उसके ऊपर एक न्यूट्रॉन गिराया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, एक हैवी न्यूक्लियस टूट गया छोटे छोटे दो न्यूक्लाई के अंदर, बैरियम और क्रिप्टॉन के अंदर। ये किसकी एग्जांपल आ गई हमारी, ये हमारी आ गई न्यूक्लियर फिशन की।
ठीक है, तो इस चीज़ को सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था? यूरेनियम 235 को टूटने के बारे में किसने बताया था? Otto Hahn and Fritz Strassmann ने। किसने? Otto Hahn and Fritz Strassmann ने इस रिएक्शन को बताया था। ठीक है, तो जो हमारा एटम बॉम्ब होता है, कौन सा एटम बॉम्ब जो हमारा होता है वो किसके ऊपर फंक्शन करता है? वो उसके अंदर क्या होता है? हमारा न्यूक्लियर फिशन होती है। तो न्यूक्लियर फिशन किसके अंदर होती है? एटम बम के अंदर होती है। फिर सन के अंदर हमें एनर्जी कैसे मिलती है? सन से हमें एनर्जी कैसे मिलती है? तो वो मिलती है न्यूक्लियर फ्यूज़न से। कैसे मिलती है? न्यूक्लियर फ्यूज़न से। ठीक है, दो हाइड्रोजन एटम जुड़ते हैं तो क्या बनाते हैं? हीलियम का मॉलिक्यूल बनाते हैं। तो ये दो छोटे छोटे जुड़े, उन्होंने क्या बना दिया? एक हैवी न्यूक्लियस बना दिया। तो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन ज्वाइन होके क्या बनाते हैं? एक हीलियम का मॉलिक्यूल बनाते हैं। किसके अंदर? हमारे सन के अंदर। यही किसकी एग्जांपल है? न्यूक्लियर फ्यूजन की। फिर जो हमारा हाइड्रोजन बम होता है, हाइड्रोजन बम भी किसके ऊपर वर्क करता है? मतलब उसके अंदर भी कौन सा प्रोसेस होता है? न्यूक्लियर फ्यूजन। कौन सा होगा? Nuclear fusion. Nuclear fusion hydrogen bomb के अंदर होगा और एटम बम के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियर फिशन। याद रखना दोस्तों। फिर न्यूक्लियर रिएक्टर क्या होता है? अगर हमें कोई न्यूक्लियर रिएक्शन करनी है इन एक कंट्रोल्ड मैनर, ताकि हम उसको कंट्रोल कर सकें, ठीक है, तो उसी को बोला जाता है जिसके अंदर वो रिएक्शन करवाई जाती है, उसको बोला जाता है nuclear reactor. Device that can initiate a self controlled chain reaction. ठीक है, जो chain self controlled chain reaction को जहाँ पे स्टार्ट किया जाता है उसी डिवाइस को क्या बोला जाता है? हमारा न्यूक्लियर रिएक्टर। अब इसके अंदर फ्यूल, ये न्यूक्लियर रिएक्टर का यूज़ क्यों किया जाता है? ताकि हम रिएक्शन करवा के क्या कर सकें? इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करवा सकें। क्या कर सकें? इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करवा सकें। ठीक है, इसके अंदर फ्यूल कौन सा यूज़ किया जाता है? तो न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर जो फ्यूल यूज़ किया जाता है, या तो यूरेनियम, यूरेनियम 235 का यूज़ किया जाता है, या यूरेनियम 238 का यूज़ किया जाता है, या पोलोनियम 238 का यूज़ किया जाता है, या फिर थोरियम 235 का यूज़ किया जाता है। ये सारे के सारे क्या हैं? फ्यूल्स के नाम। ठीक है, तो ये फ्यूल डाले जाते हैं किसके अंदर? न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर। फिर मॉडरेटर, इसके अंदर मॉडरेटर कौन से डाले जाते हैं? हैवी वाटर, हैवी वाटर को डी टी ओ भी बोला जाता है। हैवी वाटर क्या होता है? डी टू ओ। ठीक है, हैवी वाटर मॉडरेटर की तरह डाला जाता है। यहाँ पे ग्रेफाइट का भी यूज़ किया जाता है, बेरिलियम ऑक्साइड का भी यूज़ किया जाता है। ये किस लिए यूज़ किए जाते हैं moderator? To slow down fast moving neutron. जो उसके अंदर न्यूट्रॉन फास्ट मूव कर रहे होते हैं उनकी मूवमेंट को स्लो डाउन करने के लिए किसका यूज़ किया जाएगा? मॉडरेटर का, ताकि रिएक्शन को थोड़ा सा स्लो कर लिया जाए। ठीक है, फिर कूलेंट, अगर रिएक्शन गर्म मतलब वहाँ पे गर्मी आ जाती है, हीट इमिट होना शुरू हो जाए उस न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर, तो वहाँ पे कूलेंट कौन सा यूज़ किया जाएगा? या तो कोल्ड वाटर का यूज़ किया जाएगा, एयर का भी यूज़ कर सकते हो, लिक्विड ऑक्सीजन का भी यूज़ कर सकते हो, हीलियम का भी यूज़ कर सकते हो और कार्बन डाइऑक्साइड का भी यूज़ कर सकते हो। तो एग्जामिनर यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि कूलेंट की तरह किसका यूज़ किया जाएगा, चार दो तीन ऑप्शन अलग से दे देगा, एक ऑप्शन दे देगा इनमें से कोई भी, ठीक है। मॉडरेटर किसका यूज़ किया जाएगा वहाँ पे, कंट्रोल रॉड्स कौन सी यूज़ की जाएंगी वहाँ पे, तो कूलेंट कौन कौन से यूज़ करे जाएंगे वहाँ पे, कोल्ड वाटर, एयर का यूज़ किया जाएगा, लिक्विड ऑक्सीजन का यूज़ किया जाएगा, हीलियम का यूज़ किया जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ किया जाएगा एज ए कूलेंट। फिर कंट्रोल रॉड्स कौन कौन सी यूज़ कर की जाएंगी रिएक्शन को कंट्रोल करने के लिए, कैडमियम, कैडमियम या फिर बोरॉन की, कैडमियम की बनी हो सकती है या फिर बोरॉन की बनी हो सकती है वो रॉड जो यूज़ की जाएगी एज ए कंट्रोल रॉड, ठीक है। तो ये सारे के सारे फैक्ट्स थे जो, जो आपको याद रखने हैं दोस्तों, ठीक है। अब देखो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्चुअल चीज़ें। इंडिया ने जो पहला न्यूक्लियर टेस्ट किया था वो कब किया था? इलेवेंथ मई 1974 के अंदर। कब किया था? फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट इंडिया ने जो किया था वो कब किया था? इलेवेंथ मई 1974 के अंदर। कहाँ पे? पोखरन राजस्थान के अंदर। कहाँ पे? पोखरन राजस्थान के अंदर। और फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर वर्ल्ड का कौन सा था, किसने बनाया था? फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर वर्ल्ड का बनाया था एनरिको फर्मी ने 1942 के अंदर। एनरिको फर्मी ने बनाया था 1942 के अंदर। कहाँ पे? चिकागो यूनिवर्सिटी में। कहाँ पे? चिकागो यूनिवर्सिटी में। ये कहाँ पे है? यूएसए के अंदर। और इंडिया का फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर कहाँ पे बनाया गया था? ट्रॉम्बे में बनाया गया था 1956 के अंदर, ठीक है। इंडिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर कहाँ पे बनाया गया था? ट्रॉम्बे के अंदर 1956 के अंदर। अब कुछ top seven nuclear power plants India के अंदर जो हैं उनको आप, उनके नाम आपको याद रखने हैं, कई बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आए, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपको फिंगर टिप्स पे होने चाहिए। जैसे तारापुर है, तारापुर कहाँ पे है? महाराष्ट्र के अंदर। राणा प्रताप सागर ये कहाँ पे है? ये राजस्थान के अंदर है। कलपक्कम कहाँ पे है? ये तमिलनाडु के अंदर है। नरोरा कहाँ पे है? ये उत्तर प्रदेश के अंदर है। काकरापार कहाँ पे है? ये गुजरात के अंदर है। कैगा कहाँ पे है? ये कर्नाटका के अंदर है। कुडनकुलम कहाँ पे है? ये तमिलनाडु के अंदर है। तो ये सारे के सारे, ये जो सात नाम मैंने बताए, ये सारे के सारे क्या हैं? Nuclear power, nuclear power plants जो इंडिया के अंदर टॉप पावर प्लांट्स में आते हैं, ठीक है। तो ये सात के आपको नाम होने, पता होने चाहिए। पूछ लेगा महाराष्ट्र के अंदर कौन सा है तो आपको पता होना चाहिए तारापुर। ऐसे भी पूछ सकता है नरोरा कहाँ पे है, उत्तर प्रदेश के अंदर। कर्नाटका का कहाँ कौन सा न्यूक्लियर पावर प्लांट है तो आपको पता होना चाहिए कैगा, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपको किसी भी तरह से वो पूछ सकता है, ये सारे सारे आपको तैयार होने चाहिए। तो दोस्तों SOURCES OF ENERGY आज हमने फिनिश कर दिया, ठीक है। इसके बाद जो आपके रिमेनिंग टॉपिक रह जाएंगे वो दो या तीन लेक्चर के अंदर फिनिश कर देंगे हम। उसके बाद हम एम की सीरीज़ लेके आएंगे, ठीक है। बट दोस्तों कमेंट ज़रूर करिए आपको ये लेक्चर कैसा लगा, ठीक है। ओके दोस्तों, थैंक यू।